Hello friends, welcome back to my channel. और आज हम बनाएँगे वेजिटेबल मसाला बिरयानी, जो कि बहुत ही tasty है और आप देख सकते हो कितनी कलरफुल भी है। तो इस मज़ेदार सी रेसिपी को चलिए देखते हैं कैसे बनाएँगे। तो आप ले लीजिए अपनी पसंद की बहुत सारी सब्ज़ियाँ, जैसे मैंने लिए मटर, कुछ शिमला मिर्च, कुछ टमाटर, आलू, जो भी आपको पसंद है। बट गार्लिक और जिंजर लेना बिल्कुल ना भूलें, उसके थोड़ा थोड़ा चॉप्ड कर लें, ग्रीन चिली, करी पत्ता और हरा धनिया। अब लिया है मैंने मसाला पनीर, इसकी रेसिपी आपको मेरे शॉर्ट्स में मिल जाएगी, ज़रूर देख लीजिएगा जाकर कैसे बनाया है मैंने। अब थोड़ा सा मैंने इसमें ऑयल डालने के बाद वो सारे मसाला पनीर के जो पीसेस है ना उसको कट करके इसमें डाल दिया है ताकि वो अच्छे से फ्राई हो जाए। इतना फ्राई कर लें कि थोड़े से वो रेड रेड से पीस हो जाए। अब देखिए ऑयल कितनी जल्दी से रेड हो गया, क्योंकि इस मसाला पनीर में पड़ा हुआ चिली फ्लेक्स, चिली पाउडर, नमक, ऑरिगेनो और कोरिएंडर ग्रीन, बहुत सारी चीज़ें पड़ी हुई हैं। तो अपने आप ही फ्लेवर उस ऑयल में आ जाता है जिसमें हमने इसको कुक किया है। तो इस तरीके से फ्लेवर आ गया है, जिसको अलग निकाल देंगे। अब चलेंगे दूसरी स्टेप की तरफ। इसको साइड से रख दीजिए। अब मैंने इसमें थोड़ा सा जो अदरक और जो जिन जो सॉरी जो गार्लिक लहसुन जो कट किया था ना वो डाल दीजिए। थोड़ी सी ग्रीन चिली, करी पत्ता, उसको भी अच्छी तरीके से इसमें फ्राई होने दीजिए ताकि इसका भी जो फ्लेवर है ना बहुत ही बढ़िया इस ऑयल के अंदर मिक्स हो जाए। बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। तो अब इस ऑयल में सारे फ्लेवर एकदम मिक्स हो गए हैं, यानी कि गार्लिक के, जिंजर के। अब जो सब्जियाँ हमने कट करी है ना वो उसमें सब डाल दीजिए। जो भी सब्जियाँ आपकी फेवरेट हो डाल दें। थोड़ा सा आलू भी डाला है मैंने, देखिए अच्छी तरीके से इनको चलाते जाएँ ताकि इनका भी फ्लेवर इस ऑयल के अंदर आ जाए। फिर देखना आप उस बिरयानी का जो टेस्ट आएगा ना, आपको हमेशा अच्छा लगेगा और बार बार आप बनाओगे, क्योंकि सबसे ज़्यादा तो ये आप उसको ऑफिस भी कैरी कर सकते हो, स्कूल लंच में भी रख सकते हो, या घर में भी लंच डिनर में किसी भी तरह के ऑप्शन में इसको आप ले सकते हो। तो सारी सब्जियों को अच्छी तरीके से फ्राई कर लें। और अब हम डालेंगे इसमें पनीर, और भी बढ़िया फ्लेवर आने वाला है हमारी इस बिरयानी में। तो चलिए सबको अच्छी तरीके से फ्राई कर लेते हैं ताकि बढ़िया सा ये फ्राई हो जाए। और अब जब हम नेक्स्ट करेंगे, और हमने जो एक चुकंदर यानी बीट रूट लिया है कलर के लिए, छोटा सा पीस लेके कद्दूकस कर लें, बस ज़्यादा नहीं करना है, थोड़ा सा छोटा सा पीस कट करें और उसे अच्छे से ग्रेट कर लें। वो भी जो ग्रेट करे वाला जो कर जो बीट रूट है ना वो भी इसके अंदर ही डाल दीजिए। तो लीजिए सारा हमारी जो सब्जियां हैं बढ़िया सी कलरफुल, कितना खूबसूरत कलर आ चुका है इसमें। अब हम लेते हैं कुछ खड़े मसाले जैसे कि जावित्री, काली मिर्च, इलायची, लौंग, जो भी आपके पास खड़े मसाले हैं वो सारे के सारे हमें अब निकालने हैं। हमने सारी सब्जियों को देखिए निकाल दिया है। अब हमारा ऑयल है खाली, इसमें कुछ नहीं पड़ा है। अब हम डालेंगे सारे खड़े मसाले जो कि पहले से निकाल के रखे हैं, और उनकी जो क्वांटिटी बहुत ज़्यादा ना रखें, नॉर्मल वे में थोड़ा सा दो या तीन बे लीफ। अब जो सब्ज़ी हमने फ्राई की थी ना फ्रेंड्स, उसमें जो आधी सब्जियाँ ले लीजिए वो आप इस खड़े मसाले के अंदर ऐड कर दें। अब डाल दें सोक्ड राइस, जो कि मैंने तीन से चार घंटे पहले सोक होने के लिए रख दिए थे, वो रख दीजिए इसमें।
अब रखने के बाद हमने जो सब्ज़ियाँ उसमें थी वो सब मिक्स कर दीजिए, लेकिन हमारे पास अभी भी थोड़ी सब्ज़ियाँ हमने अलग से रखी हुई हैं, उसका यूज़ हम बाद में करेंगे। वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको पूरा प्रोसेस समझ में आ सके। अब डालेंगे थोड़ा गरम मसाला, थोड़ा चिली पाउडर, थोड़ा सा टेस्ट के अनुसार आपका नमक। इन सब चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर दीजिए। और मिक्स करने के बाद हमें इसे पानी ऐड करना है हिसाब से, क्योंकि पानी चावल ऑलरेडी हमारे सोक्ड हैं तो पानी आधा गिलास से ज़्यादा बिल्कुल ना डालें, नहीं तो चावल अगर मिक्स हो गए तो फिर ये बिरयानी बिल्कुल ही बेकार हो जाएगी। तो चावल खिले खिले रहने चाहिए, उसके लिए हमें पानी की क्वांटिटी कम रखनी चाहिए जितने की बस चावल गल जाए। अब देखिए कुकर खोल दिया है मैंने, बस एक विसल काफ़ी है क्योंकि चावल सोख गए इसलिए हमें ज़्यादा विसल नहीं देनी है। तो लीजिए आपकी tasty सा जो बिरयानी है वो बिल्कुल रेडी है, लेकिन अभी ये बिल्कुल हाफ़ है, अभी इसको हम और भी बनाएंगे। बस हमारा ये जो बेस रेडी हो गया है, इसको चलिए निकाल देते हैं प्लेट में। प्लेट में निकालने के बाद एकदम गर्मा गर्म सर्व करें, बहुत tasty लगता है। अब जो सब्जियां हमने छोड़ी थी ना वो इसके ऊपर फिर से डालनी है। और मटर हमने अभी तक मटर ऐड नहीं की थी, मटर को हमने बॉयल करके साइड से रखा था ताकि वो खूबसूरत भी लगे और टेस्ट में बढ़िया लगेगी। जो सब्जियां छोड़ी थी आधी वो और जो मटर, उन सबको ऊपर से डाल देंगे। देसी घी एक चम्मच या दो चम्मच जितना भी पसंद है आपको डाल देंगे। तो अब हो गई हमारी colourful biryani बिल्कुल रेडी। क्योंकि अगर हम उसमें डाल देंगे सब चीज़ें मिक्स हो जाती है ना, तो हमें ऊपर से ऐड करना है, ये ध्यान रहे, तभी आपको और ज़्यादा वो कलरफुल और सुंदर दिखेगी। अब हमने बनाया है <clears throat> Bundi का रायता, और भी ज़्यादा tasty लगेगी आपको ये बिरयानी इस रायते के साथ, जो आपको पसंद है वो ले सकते हैं। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो लाइक कर दीजिए, इसको शेयर करना बिल्कुल ना भूलें अपने फ्रेंड्स के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए। Thank you so much friends.